किसी भी ऐसी परीक्षा में आप बैठने जा रहे हो जिसमें हिंदी व्याकरण से प्रश्न आते हैं और उसमें समास से क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम समास ट्रिक से आपको बताएंगे कि समास के क्वेश्चंस को आप कैसे ट्रिक से चुटकियों में, सेकेंडों में आप क्वेश्चंस को हल कर पाएंगे। उससे पहले जानना ये जरूरी है कि समास आखिर होता क्या है, समास का विलोम क्या है, समास के कितने प्रकार हैं, संधि और समास में अंतर क्या है और ट्रिक से आप कैसे आप क्वेश्चंस को कम समय में हल कर पाएंगे। उसके बाद इन सभी के लगभग 30 क्वेश्चन हम आपको कराएंगे ताकि आप चेक कर पाएं कि ट्रिक अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही है। आप चेक कर पाएं, ऐसा ना हो सिर्फ हम ट्रिक बता दें और आप फिर जान ही ना पाएं कैसे ट्रिक को अप्लाई करना है। तो चलिए जानते हैं समास होता क्या है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या है। समास का मतलब होता है संक्षिप्त रूप, संक्षिप्त रूप में अपनी बात को कह पाना। समास है क्या? तो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए सार्थक शब्दों को समास कहते हैं। ये सब हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि आप कैसे भी प्रश्न आए आपकी परीक्षा में हल कर लें, क्योंकि कई चीज़ें हमें पता होती हैं लेकिन जब वो क्वेश्चन के फॉर्म में आती हैं तो हम कर नहीं पाते हैं। जैसे पहली लाइन जो लिखी हुई है, दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर के बने हुए सार्थक शब्दों को कहते हैं, ऐसे लिखा होगा। ऑप्शन में होगा संधि, समास, दो ऑप्शन और कोई दे देगा, ठीक। तो आपको ध्यान रखना है, जब शब्दों की बात कही जाए तो उसको हम समास कहेंगे। समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेपीकरण, संक्षिप्त होता है, ठीक है। यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक है, हमें पता है, आप कहेंगे कि सर ये गलती हुई है, ठीक है। संक्षेप जो है ऐसे लिखा जाएगा, जो कि यहाँ पे संक्षिप्त सही लिखा हुआ है। दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नवीन सार्थक शब्द को समास कहते हैं। एक प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि समास का विलोम क्या होता है। ऑप्शन में क्या देगा? विग्रह देगा और आपका विच्छेद देगा, संधि देगा और उपसर्ग दे देगा। तो आपको ध्यान रखना है समास का विलोम जो हमने चार ऑप्शन बताए वो कुछ भी नहीं होगा। समास का विलोम व्यास होगा। यकीन ना हो तो कहीं पे आप सर्च करके देख लीजिएगा। समास का विलोम व्यास होगा, ये बहुत कम ही लोगों को पता होता है, ज्यादातर लोग विग्रह लगा देते हैं ऑप्शन में। अब यहाँ पे जानिए समास और संधि में अंतर क्या है। समास में क्या होता है? शब्दों का मेल होता है या पदों का मेल होता है, और संधि में क्या होता है? वर्णों का मेल होता है। ये अंतर जरूर समझिएगा। संधि में वर्णों का मेल होता है, जैसे देव प्लस आलय देवालय कैसे हुआ, यहाँ पे छोटा आ की मात्रा मिली, यहाँ पे बड़ा आ की मात्रा मिली, मिलकर के ये बड़ा हो गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। समास कैसे होता है? तो दो पदों में होता है।
यहाँ पे विभक्ति शब्द का लोप नहीं होता है और यहाँ पे हो भी जाता है, जैसे माता और पिता, तो ये दो क्या थे, दो ये पद थे या दो शब्द थे, इनका हो गया यहाँ पे माता पिता। तो ये आप अंतर को समझ गए होंगे। अब प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि समास के भेद कितने होते हैं, तो समास के छह भेद होते हैं। आपके सिलेबस में छह आपको टिक लगाना है ऑप्शन में। कौन कौन से? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। सारे अगर आपको नहीं याद हो रहे हैं, एक ट्रिक लिख लीजिएगा। ट्रिक हमारी कहती है द्वंद्व अब तक। ट्रिक क्या कहती है, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा आपको, ये अच्छे तो याद ही होंगे, बट फिर भी आप जान लीजिए। द्वंद्व अब तक एक ट्रिक है। द्वंद्व से क्या, द्वंद्व जब आप लिखेंगे ऐसे, द्वंद्व जैसे ये लिखा हुआ है तो द्वंद्व समास हो गया और दी से द्विगु समास हो गया। फिर हमने क्या बताया, अब तक, तो अब आ से आपका अव्ययीभाव समास हो गया, बा से आपका बहुव्रीहि समास हो गया। फिर लिखेंगे हम तक, तो ता से क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास, और का से कर्मधारय समास। द्वंद्व अब तक आप इसको माइंड में याद रखिएगा, छह भेद होते हैं, ये आपको याद रहेगा। अब इसकी ट्रिक क्या कहती है, अव्ययीभाव समास को हम कैसे पहचानेंगे, तत्पुरुष समास को हम कैसे पहचानेंगे, प्रधान आखिर क्या होता है, ये मुख्य क्या होता है, गौण क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको एक एक मिलेंगी। आप कॉपी पेन उठा लीजिए और नोट्स बनाइए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अव्ययीभाव समास की। अव्ययीभाव का मतलब क्या होता है, इससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि आखिर अव्यय शब्द होते क्या हैं, अव्यय शब्द क्या होते हैं। अगर आपको ये पता चल गया तो ये काम आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। और इसकी हम ट्रिक तो आपको बताएंगे ही, ट्रिक तो हम आपको बताएंगे ही कि कैसे पहचानना है। आगे यहाँ पे ट्रिक भी लिखी हुई है और इसके एग्जाम्पल भी लिखे हुए हैं, ठीक है। अव्यय शब्द वे शब्द होते हैं जिनमें रूप, लिंग, वचन, पुरुष, कारक, काल, इसके आधार पे कोई भी विकार उत्पन्न नहीं होता। विकार मतलब कोई भी परिवर्तन नहीं होता। अव्यय का शाब्दिक अर्थ है जो व्यय ना हो, अर्थात जिसमें हम कोई परिवर्तन नहीं कर सकते। अब इसकी ट्रिक क्या कहती है कि पहला पद जो होगा वो ज़्यादातर एग्जाम्पल्स में छोटा होगा, छोटा होगा पहला पद। और जैसे यहाँ पे हम छोटे वाले एग्जाम्पल की बात करें तो आजन्म लिखा हुआ है, यहाँ पे आ क्या है, छोटा सा शब्द है, अक्षर है, शब्द भी नहीं है, और ये थोड़ा सा बड़ा है इससे, क्योंकि यहाँ पे दो वर्णों का मेल है। तो यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे कि ये शब्द पहला जो होगा वो छोटा होगा और प्रधान होगा। प्रधान मतलब है पूरे जो शब्द का जोर है, जो निचोड़ है, वो मेन मुख्य जो होगा वो क्या होगा, प्रधान होगा। जैसे आप एग्जाम्पल देख पा रहे होंगे कि प्रतिकूल, तो प्रतिधन कूल छोटा सा शब्द है यहाँ पे और ये मेन है, अगर इसको हटा दें तो शब्द का अर्थ बदल जाएगा। प्रतिदिन, आजन्म, यथाशक्ति, यथासंभव, प्रतिकूल, प्रतिदिन लिखे हुए ही हैं। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम आपसे पूछ लें कि राम राम में कौन सा समास है, राम डैश राम। तो ज़्यादातर बच्चे बताएंगे जो ठीक से पढ़े नहीं है कि यहाँ पे योजक चिन्ह लिखा हुआ है, द्वंद्व समास है। तो अगला एक पॉइंट नोट करिएगा कि एक ही शब्द कई बार अगर आते हैं तो वहाँ पे द्वंद्व समास नहीं होगा, वहाँ पे अव्ययीभाव समास होगा। जैसे हाथों हाथ, तो यहाँ पे हाथ और हाथ, दिनों दिन, दिन और दिन, गांव गांव, घर घर, धीरे धीरे, पास पास, रातों रात, बीचों बीच, गली गली। ध्यान रखिएगा यहां पे क्या होगा, आपका अव्ययीभाव समास होगा। चल चल, पल पल, यहां पे आपको अव्ययीभाव लगाना है, द्वंद्व नहीं लगाना है। ये अपवाद नहीं है, बस ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था, अब क्लियर हो गया, अब कभी गलत नहीं होगा। जैसे अगला है यहाँ पे तत्पुरुष समास की अब हम बात करेंगे। दूसरा हमारा कौन सा था, तत्पुरुष समास। इसमें क्या होगा, इसमें दूसरा पद प्रधान होगा। जब आप इसका विग्रह करेंगे तो दूसरा पद प्रधान होगा और दोनों पदों के बीच का जो कारक चिन्ह होगा वो गायब हो जाएगा, वो नहीं दिखेगा। जैसे पुरुषोत्तम, पुरुषों में है जो उत्तम अर्थात पुरुषोत्तम। ठीक, यहां पे भी थोड़ा सा विवाद वाली स्थिति बन जाती है क्योंकि कई बार क्या होता है, ऑप्शन में तत्पुरुष दिया ही नहीं है और पुरुषोत्तम पूछ लिया तो आपको क्या देगा, वहां पे बहुव्रीहि देगा। क्यों? क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी के लिए इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो डिपेंड करेगा कि ऑप्शन में क्या दिया हुआ है। अगर तत्पुरुष दिया है तो आप तत्पुरुष लगाइएगा, अगर तत्पुरुष नहीं होगा तो बहुव्रीहि होगा। अब आप कहेंगे अगर दोनों ही दिया हो तो आप वहां पे बहुव्रीहि को प्राथमिकता देंगे। ठीक, तो ये तत्पुरुष समास के कुछ और उदाहरण हैं। इसमें क्या होता है, इसमें कारक चिन्ह का लोप होता है। कारक तो आपने पढ़े ही होंगे, है ना, कारक चिन्ह आपने पढ़े होंगे, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं रसोई घर लिखा होता है तो रसोई के लिए घर, यज्ञशाला लिखा हुआ यज्ञ के लिए शाला, है ना, यानी घर। यश प्राप्त यश को प्राप्त, करुणापूर्ण करुणा से पूर्ण, राजकुमार राजा का कुमार, राजपुत्र राजा का पुत्र। कहने का मतलब ये है तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान, कारक चिन्ह का लोप होगा, वहां पे तत्पुरुष समास होगा। अभी इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन कराएंगे। हालांकि तत्पुरुष समास के अंतर्गत छह भेद होते हैं, जैसे कर्म तत्पुरुष, यहाँ पे को का का लोप हो जाएगा क्योंकि कर्ता ने कर्म को होता है। करण तत्पुरुष कब होगा, जब से के द्वारा का लोप हुआ हो। संप्रदान कब होगा, जब के लिए का लोप हुआ हो, जैसे रसोई घर, रसोई के लिए घर। अपादान कब होगा, जब अलग होने का लोप हुआ हो।
संबंध कब होगा? जब किसी का संबंध बताया जाए कि राधा की पुस्तक या राधा के भाई, सीता के पति, इस तरीके से, ठीक है। अधिकरण कब होगा? जब मे पर का लोप हो। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कई बार सिर्फ तत्पुरुष ना दे करके इनके भेद भी ऑप्शन में दिए होते हैं। अब बात करते हैं कर्मधारय समास की, उसके बाद लास्ट में हम पूरा निचोड़ आपको एक लाइन में सब कुछ समझा देंगे, ठीक। कर्मधारय समास क्या होता है, इसमें आपको कुछ ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको क्या ध्यान रखनी है कि किसी ना किसी चीज की विशेषता बताई जा रही होगी। ट्रिक नोट करिएगा इसकी, क्या कहती है कर्मधारय समास की, कर्म को धारण करने वाला विशेषण, अर्थात यहाँ पे जो शब्द दिया होगा किसी न किसी की विशेषता, विशेषण विशेष्य का संबंध होगा और उत्तर पद प्रधान होगा। पूर्व पद ये आप उपमेय उपमान नहीं समझ पा रहे हैं, छोड़िए, आप ये ध्यान रखिएगा विशेषता बताई गई होगी। ट्रिक क्या कहती है कि पहला पद विशेषण होगा, दूसरे पद की तुलना होगी, विग्रह करने पर ज्यादातर जो शब्द आएंगे उसमें जो मिल जाएगा आपको, में है जो, जैसे चरण कमल, कमल के समान चरण, ठीक है। महापुरुष तो महान है जो पुरुष, पुरुष की विशेषता बताई जा रही है। मृग नयन, मृग के समान नयन। लाल मणि, लाल है जो मणि, मणि की विशेषता बताई जा रही। अब यहाँ पे एक और विवादित प्रश्न बनता है, नील कमल, तो नीला है जो कमल, ऐसे देख रहे हैं तो विशेषता बताई जा रही कमल की कि नीला है कमल, ठीक है। लेकिन एक और प्रश्न बनता है नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिवशंकर भगवान जी को। तो यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन में सिर्फ और सिर्फ दिया हुआ है, जैसे द्विगु दे दिया, द्वंद्व दे दिया, अव्ययीभाव दे दिया और कर्मधारय दे दिया, तब तो आपके लिए आसान है, आप विशेषता लगा दे देंगे। लेकिन कई बार क्या होता है, कई बार परीक्षाओं में कर्मधारय भी दिया हुआ है और आपका बहुव्रीहि भी दिया हुआ है। अब आप फंस जाएंगे कि क्या लगाया जाए, यहाँ पे तो विशेषता भी बताई जा रही है और बहुव्रीहि में तीसरा नाम भी निकल रहा है शंकर जी का या जिसका भी है, तो वहां पे आप प्राथमिकता बहुव्रीहि समास को देंगे, ये ध्यान रखिएगा। अगर दोनों ऑप्शन दिए हुए हों वहां पे आप प्राथमिकता बहुव्रीहि समास को देंगे। क्लियर हुई बात कि नहीं? नीलकमल अगर आ जाए तो, नीलकंठ अगर आ जाए तो, ऐसे अगर कुछ एग्जाम्पल मिलते हैं जहां पे किसी ईश्वर का नाम आ रहा है, किसी देवी देवता का नाम आ रहा है, तो वहां पे आप बहुव्रीहि समास को प्राथमिकता देंगे। ये द्विगु समास की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, पहला पद संख्यावाचक होगा, वहां पे द्विगु समास होगा, जैसे चौराहा, दोपहर और नवग्रह। और कोई एग्जाम्पल ले लीजिए, तिरंगा, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, त्रिकोण। अब बात करते हैं द्वंद्व समास की। ये जो थ्योरी लिखी हुई है ये अपने आप में क्वेश्चन है, इसको आप इग्नोर मत करिएगा, सिर्फ एग्जाम्पल ही नहीं, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्रश्न आपसे पूछेगा कि पहला पद प्रधान किसमें होता है, अव्ययीभाव समास। दोनों पद प्रधान किसमें होते हैं, तो द्वंद्व समास। दोनों पद प्रधान किसमें नहीं होते हैं, तो बहुव्रीहि समास। ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पे द्वंद्व समास क्या कहता है कि जिस समास के दोनों पद प्रधान हो, विग्रह करने पर और अथवा या मिले, वो होता है आपका द्वंद्व समास। इसमें क्या होगा, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होंगे, विलोम शब्द होंगे ज्यादातर। जैसे पाप पुण्य, पाप और पुण्य, दिन रात, राम सीता, माता पिता, ठीक है, ऐसे शब्द जहां पे विलोम भी हो। अब जैसे यहां पे हम आपको दे दें घर घर, अभी बताया घर और घर, योजक चिन्ह तो लगा होगा लेकिन द्वंद्व नहीं होगा, क्योंकि हमने आपको अव्ययीभाव समास में एक नियम बताया था कि अगर शब्द रिपीट हो रहे हैं तो वहां पे द्वंद्व ना होकर के अव्ययीभाव समास होगा। ये आप विशेष ध्यान रखिएगा। यहाँ पे सुख दुख क्या है, एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो यहाँ पे द्वंद्व होगा, गुण दोष, ठीक। तो ये आपका क्लियर हो गया द्विगु समास। अब बात करते हैं बहुव्रीहि समास की, फिर इससे संबंधित क्वेश्चंस। यार लाइक तो किया नहीं आपने वीडियो को, अगर अभी तक चीज़ें आपको समझ में आ गई हों तो वीडियो को एक बार लाइक करें और कमेंट करके बताएं आप किस स्टेट से किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ताकि हम उसी तरीके से आपके सिलेबस के हिसाब से वीडियोस अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे अब हम बात कर लेते हैं बहुव्रीहि समास की। अब बहुव्रीहि समास में क्या होता है, इसमें दोनों ही पद प्रधान नहीं होते हैं, दोनों पद प्रधान नहीं होते, तीसरा पद जो इसका तीसरा अर्थ निकलता है वो प्रधान होता है। अर्थात जब आप इसका विग्रह करेंगे तो नया अर्थ निकलेगा, तीसरा अर्थ निकलेगा और वो प्रधान होगा। तो यहाँ पे एक प्रश्न और पूछा जाता है कि उस समास का नाम बताइए जिसमें दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, तो वहां पे बहुव्रीहि समास होगा। योग रूढ़ वाले जो शब्द होते हैं ज्यादातर बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आते हैं, या हम ये कह सकते हैं देवी देवताओं के जो नाम होते हैं वो आपके इसी के अंतर्गत आते हैं। जैसे चतुर्भुज, लंबोदर, दशानन, गिरिधर, है ना। चतुर्भुज चार है भुजाएं जिसके अर्थात विष्णु भगवान जी के लिए, लंबोदर लंबा है उदर जिसका अर्थात श्री गणेश जी के लिए, दस है आनन अर्थात रावण, गिरिधर श्री कृष्ण जी के लिए। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये बहुव्रीहि समास के उदाहरण है, इसमें ज़्यादातर देवी देवताओं के नाम आते हैं। अब यहाँ पे आपको हमने जो चीज़ पहले ही बताई है कि अगर ऑप्शन में आपको बहुव्रीहि और कर्मधारय मिल जाए और वहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि तीसरा अर्थ निकल रहा है दोनों पर प्रधान ना होकर के, तो आप बहुव्रीहि पर टिक करिएगा, क्योंकि ये भगवान जी का नाम है, आयोग भी यही मानता है। कई बार कुछ ऐसे एक आध क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें आयोग अपनी मनमानी करता है या कोर्ट में जाते हैं क्वेश्चंस, तो वो हर परीक्षा का नेचर है, एक आध प्रश्न हो सकता है, बट आप अपने तरीके से कोई गलती मत करिएगा।
ठीक है, फटाफट से सारी ट्रिक का एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फिर क्वेश्चंस कराते हैं। जैसे हमने आपको क्या बताया कि अव्ययीभाव समास में क्या होता है, पहला पद प्रधान होता है, और तत्पुरुष समास में क्या होता है, उत्तर पद प्रधान होता है। तो यहां से आपको एक चीज और जाननी है कि अगर यहां पे हम ये कह रहे हैं कि अव्ययीभाव समास में पूर्व पद प्रधान होगा तो जो द्वितीय पद होगा वो क्या होगा, वो गौण होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। तत्पुरुष समास में अगर उत्तर पद प्रधान है तो जो प्रथम पद होगा वो क्या होगा, वो गौण होगा। कर्मधारय में क्या होगा, किसी न किसी चीज की विशेषता बताई जा रही होगी। द्विगु में क्या होगा, पहला पद संख्यावाचक होगा। द्वंद्व में क्या होगा, दोनों पद ही प्रधान होंगे। बहुव्रीहि में दोनों पद प्रधान नहीं होंगे, किसी तीसरे अर्थ की प्रतीत होगी और वहां पे होगा बहुव्रीहि समास। क्लियर हुआ? अब क्वेश्चंस करिए। ट्रिक मुश्किल से 50 सेकंड की है, हमने आपको कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में फिट किया, फिर ये वन लाइनर ट्रिक आपको बताई है, एक मिनट की ट्रिक है, सारे समास आपके दिमाग में फिट। पहला प्रश्न है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने। तो समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षेप, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। स्त्री पुरुष में कौन सा समास है? प्रश्न संख्या दो, स्त्री और पुरुष विग्रह करने पे आपको क्या मिलेगा, और मिलेगा, तो यहां पे हो जाएगा आपका द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा। दो शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द क्या कहलाते हैं? तो जो दो शब्दों या दो पदों से मिलकर के नए शब्द बनते हैं उनको हम समास कहते हैं। अगर यहाँ पे क्वेश्चन को हम बदल दें, ये कह दें कि दो वर्णों से मिलकर के बने हुए नए शब्द, तो आप संधि लगाइएगा। फिलहाल इस प्रश्न का आंसर होगा समास, ऑप्शन नंबर सी के साथ। आजन्म में कौन सा समास है? हमने आपको बताया था कि पहला पद छोटा होगा, वहां पे क्या होगा, प्रधान होगा, अव्ययीभाव समास होगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। चतुर्भुज में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, द्वंद्व, तत्पुरुष, कर्मधारय। चार हैं भुजाएं जिसकी, तो यहां पे बहुव्रीहि समास होगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ। विद्यार्थी में कौन सा समास है? देखिए संख्यावाची तो है नहीं विद्यार्थी, कोई विशेषता भी नहीं बताई जा रही है, कोई तीसरा अर्थ भी नहीं बताया जा रहा है। ऐसे आप ऑप्शंस को जब आप एलिमिनेट करेंगे तो यहाँ पे कारक चिन्ह का लोप हुआ है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चक्रपाणि में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय। चक्रपाणि में बहुव्रीहि समास होगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ। पाप पुण्य में कौन सा समास है? पाप और पुण्य विलोम शब्द है, तो यहां पे द्वंद्व समास होगा, ऑप्शन नंबर बी। वह कौन सा समास है जिसका उत्तर पद प्रधान होता है? मतलब दूसरा पद जहां पे प्रधान होगा वहां पे आपका होगा तत्पुरुष समास, क्योंकि यहां पे तो पहला पद प्रधान है, यहां पे दोनों पद प्रधान है, यहां पे पहला पद संख्यावाची है, तो एक ही ऑप्शन बचा, सी ऑप्शन। वह कौन सा समास है जिसका प्रथम पद प्रधान होता है?
क्वेश्चन नंबर दस, अव्ययीभाव समास का पहला पद प्रधान होता है। वह कौन सा समास है जिसका पहला पद संख्यावाची, दूसरा पद संज्ञा होता है? संख्यावाची वाला एक ही है आपका द्विगु समास, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अब हम आपको क्या करेंगे, अभी एक क्लास खत्म नहीं हुई है, पचास क्वेश्चन का एक अलग से वीडियो देंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन होंगे। उसका लिंक हम नीचे कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे जब अपलोड हो जाएगा। अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हैं तो इसको जरूर चेक करें, कमेंट बॉक्स को जरूर चेक करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह, नील कमल में कौन सा समास है? विशेषता बताई जा रही कमल की, तो जहां पे विशेषता बताई जाए वहां पे कर्मधारय समास। वह कौन सा समास है जिसका प्रथम प्रथम पद गौण होता है? अब प्रथम पद गौण होगा मतलब दूसरा पद प्रधान होगा, और दूसरा पद प्रधान होता है तत्पुरुष समास में, तो यहां पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। वह कौन सा समास है जिसका अन्य पद प्रधान होगा, मतलब दोनों पद प्रधान नहीं होते, तीसरा पद प्रधान होता है, वो आपका होता है बहुव्रीहि समास, तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। वह कौन सा आ, कौन सा शब्द समस्त पद बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, यानी इसमें बहुव्रीहि समास किसमें है? तो पुरुष सिंह में तो है नहीं, निषदिन में भी नहीं है, चौराहा में तो आपका द्विगु समास हो जाएगा, तो उत्तर जाएगा पंचानन के साथ, पांच है आनंद जिसके, यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। चौराहा में कौन सा समास है? प्रश्न संख्या सोलह, चार राहों का समूह, द्विगु समास होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। कन्यादान में कौन सा समास है? विशेषता कोई बताई जा रही है क्या? नहीं ना, संख्यावाचक है नहीं, ठीक है, कोई भगवान वाला नाम है नहीं, तो कन्या के लिए किया गया दान तत्पुरुष समास होगा। परमेश्वर में कौन सा समास है? विशेषता बताई जा रही, परम है जो ईश्वर, अर्थात परमेश्वर, तो यहां पे अट्ठारहवें प्रश्न में उत्तर होगा कर्मधारय समास, ऑप्शन नंबर बी। वह कौन सा समास है जिसके दोनों पद प्रधान होते हैं? तो द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, यथाशक्ति में कौन सा समास है? पहला पद अव्यय, अव्ययीभाव समास, यथाशक्ति यथा संभव। अब ये आपके लिए होमवर्क का एक क्वेश्चन है, मुख दर्शन में कौन सा समास है? कमेंट बॉक्स में जरूर अपना उत्तर लिखिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किस राज्य से हैं, कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि हमें पता चले। और यहाँ पे पिछले ट्रिकी वीडियोस के लिंक आ रहे हैं जो हमने आपको वर्णमाला अन्य टॉपिक कराए हैं, उसको यहाँ से ही आप डायरेक्टली क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you so much. आपको आपकी परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। All the best.